स्वागत है आपको एक बार फिर से आपके अपने यूट्यूब चैनल Rastogi कोचिंग में। यूपी बोर्ड से बहुत बड़ी अपडेट आ चुका है, स्क्रूटनी का रिजल्ट देख सकते हैं। तो स्क्रूटनी का रिजल्ट देखने के लिए सबसे पहले गूगल में सर्च करें यूपीएमएसपी उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद। इसकी वेबसाइट जो है नीचे खुल जाएगा और यहाँ पर देख सकते हैं इसकी पूरा वेबसाइट आ गया, उत्तर प्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिषद। जब इसको क्लिक करेंगे तो इसकी वेबसाइट जो है पूरा पूरा जो है खुल जाएगा। और नीचे यहाँ पे देख सकते हैं सभी मंडलवार जो है यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है। स्क्रूटनी का रिजल्ट अपना चेक कर सकते हैं। तो सबसे नीचे जब आएंगे तो यहाँ पर रिजल्ट आ चुका है स्क्रूटनी एग्जाम 2024 हाई स्कूल इंटरमीडिएट परीक्षा वर्ष 2024। तो यहाँ पर जिस मंडल में आप रहने वाले हैं उस मंडल का जो है आप क्लिक करेंगे। जिलेवार नहीं दिया गया, मंडलवार दिया गया है। जैसे आप गोरखपुर के मंडल में है कि मेरठ में है कि बरेली में है कि प्रयागराज में है कि वाराणसी में है, किस मंडल में रहने वाले हैं उसको क्लिक करेंगे। अब यहाँ पर अगर गोरखपुर को क्लिक करते हैं तो गोरखपुर का पीडीएफ फाइल जो है डाउनलोड हो जाएगा। तो गोरखपुर में कौन-कौन से ज़िले आते हैं, सभी ज़िले में जो है आपको रिजल्ट जारी कर दिया गया है और इस ज़िले में चेक कर सकते हैं कि आपका जो है रिजल्ट उसमें है कि नहीं है। यदि आप स्क्रूटनी फार्म भरे होंगे तो यहाँ पर इसका जो है पीडीएफ फाइल डाउनलोड हो जाएगा और उसमें देख सकते हैं कि आपका नाम है कि नहीं है। मतलब यहाँ पे देख सकते हैं हाई स्कूल, और हाई स्कूल में बहराइच है, यहाँ पर गोंडा है, सभी ज़िले का यहाँ पर क्रमशः दिया गया। बस्ती है, संत कबीर नगर है, सिद्धार्थ नगर है, गोरखपुर, महाराजगंज, देवरिया, कुशीनगर। तो यहाँ पर जो है हाई स्कूल का दिया गया है। नीचे देख सकते हैं यहाँ पर इंटरमीडिएट का रिजल्ट है, बहराइच है, गोंडा है, और यहाँ पे नीचे देख सकते हैं बलरामपुर है, बस्ती है, संत कबीर नगर है, सिद्धार्थ नगर है, गोरखपुर है, महाराजगंज है, देवरिया है और यहाँ पर कुशीनगर है। तो ऐसे अपने ज़िले का अगर चेक करना चाहते हैं तो आप पहले मंडल को डाउनलोड करिएगा। मंडल में आपका उसमें ज़िला दिया रहेगा, उस ज़िले में आपको चेक कर सकते हैं क्या आपका रोल नंबर है कि नहीं है। आप सभी विद्यार्थी एक बार ज़रूर कमेंट कीजिएगा, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पे यदि आप पहली बार आए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि यूपी बोर्ड का पल पल का खबर इस चैनल के माध्यम से देता रहता हूं। तो अपने अपने जो है मंडल को ही डाउनलोड करिएगा। बहुत से ऐसे विद्यार्थी अपना जिला को ढूंढने लगते हैं तो जिला मत मिलेगा, जिला नहीं इसमें दिया गया है। मतलब पहले मंडल को डाउनलोड करेंगे तो मंडल में आपका जिला दिया रहेगा और उसमें आपका रोल नंबर मिलाना है कि रोल नंबर आपका है कि नहीं है। तो रोल नंबर अगर जिसका रहेगा उनकी मार्कशीट दूसरा आएगा, जो पहले वाले मार्कशीट था उसमें सुधार कर दिया जाएगा और नंबर को बढ़ा करके आपको मार्कशीट दूस-, दूसरा जो है ज़िले पर भेज दिया जाएगा और ज़िले के माध्यम से आपके स्कूल पर मिल जाएगा। तो यह यूपी बोर्ड से बहुत बड़ा अपडेट आया हुआ था। तो यह अपडेट आपको कैसा लगा ज़रूर कमेंट कीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। मिलते हैं अब अगले भाग में, तब तक के लिए सभी विद्यार्थियों को नमस्कार।